नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे एक महत्वपूर्ण प्रश्न, हिंदी कहानी के विकास में प्रेमचंद का योगदान। तो मुंशी प्रेमचंद हिंदी कहानी के विकास को कहाँ तक ले गए या हिंदी कहानी विधा में उन्होंने क्या नई चीज़ें शामिल की, वो हम इस प्रश्न में देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, हिंदी कहानी की अगर बात करें तो मुख्य रूप से बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ के साथ इसका विकास शुरू हुआ। देखिए, वैसे भारतेंदु युग में भी कई कहानियां लिखी गई, कुछ अनुदित कहानियां यानी उनका अनुवाद भी किया गया, ऐसी कहानियां भी। लेकिन कहानी विधा का जो वास्तविक विकास माना जाता है वो कब माना जाता है? बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ से माना जाता है। यद्यपि उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भी अनेक ऐसी रचनाएं लिखी गई जिनमें कहानी का तत्व मिलता है, यानी कहानी के जो गुण होने चाहिए वो उनमें मिलते हैं। लेकिन वास्तविक रूप में अगर देखें तो वो तात्विक आधार पर सही रूप में हम उन्हें कहानी नहीं कह सकते, यानी कहानी के सभी तत्व उनमें मौजूद नहीं है, इसीलिए हम उन्हें कहानी नहीं कह सकते। उसमें रानी केतकी की कहानी है, राजा भोज का सपना है, देवरानी जेठानी की कहानी, ये महत्वपूर्ण कहानियां हैं जो जिस पर विवाद है कि ये कहानी इसको माने या इसको ना माने, इस तरह का विवाद है कि ये कहानी की श्रेणी में आती है या नहीं आती। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में प्रकाशन वर्ष के अनुसार हिंदी की प्रारंभिक कुछ मौलिक कहानियों की सूची बनाई थी। उसमें सबसे पहले जो कहानी आती है वो आती है इंदुमती, किसकी है? किशोरी लाल गोस्वामी की कहानी है और इसका रचना काल 1900 ईस्वी है। उसके बाद दूसरी कहानी है किशोरी लाल गोस्वामी की गुलबहार, ये 1902 में लिखी गई। प्लेग की प्लेग की चुड़ैल, ये मास्टर भगवान दास कहानी की कहानी है जो कहाँ से है? मिर्जापुर से है और ये कब लिखी गई? 1902 में लिखी गई। उसके बाद 11 वर्ष का समय किसकी कहानी है? स्वयं रामचंद्र शुक्ल की 1903 में लिखी गई कहानी है। पंडित और पंडितानी गिरिजा गिरिजा दत्त वाजपेयी की ये कहानी है जो ये भी 1903 इसका रचना काल है। उसके बाद है दुलाई वाली, बंग महिला की ये लिखी हुई कहानी है और 1903 में लिखी गई। अलग अलग विद्वानों ने इन कहानियों को पहली कहानी स्वीकार किया है। कोई इंदुमती को पहली कहानी मानता है तो कोई प्लेग की चुड़ैल को, कोई रामचंद्र शुक्ल से सहमत है और 11 वर्ष का समय को पहली कहानी मानता है। लेकिन वर्तमान समय में मौलिक कहानी पर अगर विचार करें तो सभी आलोचकों ने माधव राव सप्रे की कहानी एक टोकरी भर मिट्टी को हिंदी की पहली मौलिक कहानी मान लिया है। ये कहानी छत्तीसगढ़ के मित्र पत्र में 1901 में छपी थी या प्रकाशित हुई थी। तो ये आपको भूमिका में आपको ये पता होना चाहिए कि हिंदी कहानी की विकास यात्रा मुख्य रूप से कहाँ से शुरू हुई, कौन-कौन सी कहानियां हैं जिन पर विवाद है और सर्वसम्मति से किस कहानी को हिंदी की पहली कहानी स्वीकार किया गया है। अगर अब अगर बात करें हिंदी कहानी में प्रेमचंद का आगमन क्या महत्व रखता है, उस पर अगर हम विचार करें तो हिंदी कहानी में प्रेमचंद का आगमन एक युगांतकारी घटना है। युगांतकारी यानी युग को, युग में एक नई क्रांति लाने वाली घटना है। प्रेमचंद पहले कथाकार हैं जिन्होंने कथा का संबंध आम आदमी से जोड़ा और अपनी कहानियों में उनका दुख दर्द लिखा। प्रेमचंद पहले किसमें लिखते थे? उर्दू में लिखते थे। किस नाम से लिखते थे? नवाब राय के नाम से लिखते थे, ये आपको याद रखना है। उनकी कहानियों का पहला संग्रह सोजे वतन था, जो कि 1908 में अंग्रेजी सरकार के द्वारा जब्त कर लिया गया। इसके बाद हिंदी में वे प्रेमचंद के नाम से लिखने लगे। प्रेमचंद ने हिंदी कहानी को इतनी ऊंचाई दी कि उन, उनका समय प्रेमचंद युग के नाम से साहित्य में जाना मान, जाने जाना लगा। यानी हिंदी कहानी में प्रेमचंद ने अपना नाम इस तरह से दर्ज करवाया कि हिंदी कहानी के आ, समय काल में भी एक प्रेमचंद युग नाम से एक अलग पड़ाव, एक काल, एक समय निर्धारित उन्होंने कर लिया। सन 1930 तक प्रेमचंद कथा सम्राट के रूप में प्रतिष्ठित हो चुके थे। उन्होंने विशेष रूप से ग्रामीण जीवन को केंद्र में रखकर कहानियां लिखी। समय के अनुसार उन्होंने कहानियों के विषय और शिल्प में भी परिवर्तन किया। जैसे समय था, जैसी परिस्थितियां थी, चाहे वो समाज है, चाहे वो राजनीति है, चाहे वो प्रशासनिक हमारी परिस्थितियां हैं, उनको ध्यान में रखकर ही उन्होंने कहानियों के विषय और शिल्प को अपनाया और इसी आधार पर उन्होंने लगभग 300 से अधिक कहानियों की रचना की है, जो कि मानसरोवर के खंड आठ हैं, जिनमें उनको संकलित किया गया है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद हम कहानी को की समीक्षा करने के लिए या प्रेमचंद की कहानी के योगदान को अगर हम जानें तो हम यहाँ कुछ तत्वों के आधार पर इस प्रश्न को करेंगे, जिसमें पहला तत्व कौन सा है, वो है कथानक। कथानक क्या लिया प्रेमचंद ने या किस विषयों को कथानक के रूप में लिया, ये हमें यहाँ पर बताना है। देखिए, प्रेमचंद ने समाज के विभिन्न पक्षों के अंतर्गत अपनी कहानियों के कथानकों का चयन किया है, जिसमें चरित्र प्रधान कहानियां भी है, वातावरण को भी प्रधानता मिली है। कुछ एक कहानियां हैं जहां कथानक प्रधान है, कुछ कहानियों में कार्य प्रधान है। तो प्रेमचंद पूर्व की अगर बात करें तो प्रेमचंद पूर्व युग में जो कहानियां लिखी जा रही थी उनका आधार या तो संस्कृत साहित्य था या बंगला नाटक थे। उन कहानियों की कथा वस्तु आदर्श भावना और उपदेशात्मकता से परिपूर्ण थी। कुछ एक कहानियां ऐसी थी जिनमें ऐतिहासिकता का भी चित्रण किया गया था। प्रेमचंद ने अपनी कहानी रानी सारंध्रा, राजा हरदोल जैसी कहानियों में ऐतिहासिक कथानक को चुना है। शतरंज के जो इनके खिलाड़ी कहानी है, शतरंज के खिलाड़ी हम कर चुके हैं, इसमें राजनीतिक और सांस्कृतिक कथानक लिया है। उस समय राजनीति कैसी थी, परिस्थितियां कैसी थी, संस्कृति जो मुस्लिम संस्कृति, अंग्रेजों का हम पर प्रभाव था, उस सब का चित्रण इस कहानी में मिलता है।
खून सफ़ेद, ठाकुर का कुआँ जैसी कहानियों में कौन सी समस्या को उठाया गया है? अस्पृश्यता और दलित समस्या को इस कहानी में शामिल किया गया है। उसके बाद कफन और सवा सेर गेहूँ की अगर बात करें तो इन जैसी कहानियों में समाज के निम्न वर्ग के शोषण को उभारा गया है। बड़े घर की बेटी ये उन कहानियों में शामिल है जिसमें पारिवारिक समस्याओं को शामिल किया गया है या पारिवारिक समस्याओं को केंद्र में रखा गया है। इसी प्रकार मंत्र कहानी है, नमक का दरोगा है, इन कहानियों में समाज से संबंधित समस्याओं को शामिल किया गया है। सुहाग की साड़ी राजनीतिक आंदोलन से संबंधित कहानी है। प्रेमचंद ने अपनी कहानियों के लिए विभिन्न रूपों में कथानक को चुना, जैसे निर्वासित, कौशल, परीक्षा, गुरु मंत्र आदि कहानियों को अगर देखें तो इनका जो कथावस्तु या कथानक है वो संक्षिप्त है। कुछ कहानियों के कथानक घटनाओं पर आधारित है, परंतु उल्लेखनीय बात क्या है कि प्रेमचंद की कहानियों के कथानक पूर्णतः मौलिक है। इन्होंने किसी की नकल करने की कोशिश नहीं की, बल्कि अपने मौलिक विचारों को इन्होंने शामिल किया और इसी कारण उनमें क्या है, रोचकता है। कफन, बूढ़ी काकी, बड़े घर की बेटी, नमक का दरोगा, ईदगाह, ये ऐसी कहानियाँ हैं जो वस्तुगत विविधता के कारण अत्यधिक रोचक और परिपूर्ण बन पड़ी है और इन्हीं कहानियों की बदौलत प्रेमचंद हिंदी साहित्य कथा संसार में अमर हुए या अपनी एक विशेष पहचान इन्होंने बनाई है। दूसरा, हम यहाँ पर जो तत्व लेंगे या जो जिस बिंदु के आधार पर हम इनकी कहानी की विशेषताओं को देख रहे हैं, इनके योगदान को देख रहे हैं, वो है पात्र और चरित्र चित्रण। देखिए, कहानी के तत्वों में कथानक के बाद सबसे महत्वपूर्ण जो बात आती है कि पात्र कौन है, उनके चरित्र को किस प्रकार से कथानक में चित्रित किया गया है। प्रेमचंद के लेखन की सबसे बड़ी विशेषता उनकी रचनाओं के पात्र हैं, जो उनके अपने परिवेश से लिए गए जान पड़ते हैं। अपने परिवेश यानी अपने आसपास के लोग हैं, उनमें जो उन्होंने लिए हैं, अपने आसपास के समाज के, अपनी गली मोहल्ले के लोग हैं। इनकी रचनाओं के नायक अधिकांशतः निम्न वर्गीय ही रहे या कुछ एक मध्यम वर्गीय भी थे। जीवन भर आर्थिक तंगी और अनेक पारिवारिक परेशानियों को झेलते हुए मुंशी जी ने, मुंशी जी यानी प्रेमचंद जी ने अपनी रचनाओं में अभिजात्य वर्ग अभिजात्य वर्ग यानी उच्च वर्ग की विलासिता और सुख सुविधाओं का जितनी सहजता और वास्तविकता के साथ वर्णन किया है, वह हमें सोचने पर विवश करता है कि प्रेमचंद जी में वास्तव में दिव्य दिव्य दृष्टि और अनुभूति का समागम रहा होगा। देखिए, एक उच्च वर्ग के द्वारा किस प्रकार विलासिता में अपना वो जीवन जी रहे हैं और किस प्रकार निम्न वर्ग का शोषण किया जा रहा है। हमने नशा कहानी की है, दो दोस्तों की कहानी है, लेकिन किस प्रकार जो गरीब दोस्त है उसके दिमाग पर नशा हावी हो जाता है, किसका दौलत का नशा। कितने सरल तरीके से हमें ये कहानी के माध्यम से ये समझाया गया है कि दौलत का नशा कैसे हावी हो जाता है, कैसे हमारे जो विचार हैं, जो व्यक्तिगत भावनाएं हैं वो पिछड़ जाती हैं दौलत के नशे के सामने। तो वो किस विलासिता और सुख सुविधाओं की तो कारण ऐसा परिवर्तन आता है। तो जबकि निम्न वर्गीय की अगर बात करें तो निम्न और मध्य वर्गीय परिस्थितियों का मार्मिक वर्णन इनकी रचनाओं में जैसा मिलता है और कहीं भी नहीं मिलता। तो इन्होंने जिन पात्रों का चयन किया है वो पात्र कौन से हैं? हमारे ही समाज के पात्र हैं, उच्च वर्ग के भी पात्र हैं जो भोग विलास में अपना जीवन व्यतीत करते हैं, और निम्न मध्यवर्गीय जो परिवार हैं उनके पात्र भी हैं और उनका मार्मिक चित्रण इन्होंने किया है। इनके पात्रों में ऐसी खूबी है कि पाठक सहज ही उससे जुड़ जाता है। हमें इनके पात्रों को कल्पित नहीं करना पड़ता, हमें कल्पना करने की आवश्यकता नहीं करनी पड़, नहीं पड़ती, बल्कि हम जब पात्र के बारे में पढ़ते हैं तो हमें लगता है हाँ हमारे आसपास भी तो ऐसे अनेक लोग हैं, ऐसे अनेक पात्र हैं। तो पाठक स्वयं ही स्वयं को ही पात्र के रूप में मानते हुए पढ़ता चला जाता है। तमाम पात्र हमेशा हमेशा के लिए जेहन में उतर जाते हैं, मन में अपना घर कर लेते हैं और उनका स्मरण होते ही चलचित्र की भांति आंखों के सामने चलने लगते हैं। सबसे चर्चित कहानी इनकी पूस की रात है। उसका पात्र हल्कू, मंत्र का पात्र भक्त, नमक का दरोगा का पात्र वंशीधर, ईदगाह का पात्र हामिद और भी कितने ऐसे पात्र हैं जो यथार्थवादी हैं, तत्कालीन समस्याओं से दो चार होने वाला आम आदमी है। इन पात्रों ने पाठकों को सिर्फ रचनाओं से नहीं जोड़ा बल्कि उनकी भावनाओं को झकझोरा है, उनके कंधों को सहलाया है और पीड़ा को आंसुओं के रास्ते बाहर निकाला है। ये पात्र जिस भी परिस्थिति में है वहां उन्होंने तत्कालीन रूढ़ियों, विसंगतियों, शूद्र मान्यताओं, भेदभाव, असमानता, भ्रष्टाचार, असंगत परंपराओं का न सिर्फ विरोध किया है बल्कि यथार्थ के धरातल पर आदर्श स्थिति की स्थापना करने में भी सफलता पाई है। तो इनकी जो कहानियां हैं वो आदर्शोन्मुखी यथार्थवादी कहानियां हैं। आदर्श भी स्थापित करती हैं लेकिन किसके साथ? समाज की वास्तविकता के साथ, समाज की सच्चाई के साथ। उन्होंने हल्कू को लिया, एक गरीब किसान मजदूर जो अपने खेत में फसल के जलने पर दुखी नहीं है बल्कि खुश या सुख का अनुभव करता है कि ठीक है, मुझे इतनी सर्दी में रात भर जागना नहीं पड़ेगा, मुझे सर्दी में आकर सोना नहीं पड़ेगा। हामिद, हामिद एक ऐसा पात्र, एक बच्चा, पाँच साल का बालक कैसे सोच सकता है कि मैं मीठी गोलियां नहीं खाऊं, मैं मिठाई नहीं खाऊंगा, मैं रेवड़ियां नहीं लूंगा, मैं झूले पर नहीं बैठूंगा, बल्कि मैं क्या लूंगा, दादी के लिए चिमटा।
ताकि उसके हाथ ना जलें। तो इस प्रकार के जो भाव हैं ये प्रेमचंद ही अपने पात्रों के माध्यम से अभिव्यक्त कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम देखें देशकाल और वातावरण योजना, देखिए किसी भी कहानी की पृष्ठभूमि में देशकाल और वातावरण बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जिससे कि कहानी को वास्तविकता प्राप्त होती है। प्रेमचंद की कहानियों में ये वास्तविकता देखी जा सकती है। इन्होंने अपनी कहानियों में परिस्थितियों और वातावरण का चित्रण बड़े ही कुशलतापूर्ण ढंग से किया है। उनके सभी वर्णन सजीव और कथानक के विषय में सहायक हुए हैं। घटनाओं के वर्णन में, घटनाओं की पृष्ठभूमि के चित्रण में, चाहे वो पात्रों के चरित्र को प्रस्तुत करने में अगर देखें तो प्रेमचंद जी सिद्धहस्त है। उनकी कहानियों में चित्रित वातावरण औचित्य का निर्वाह करता है, यानी उचित वातावरण का चित्रण इन्होंने किया है। उसमें न केवल वास्तविकता है बल्कि रोचकता भी है। ईदगाह प्रेमचंद की एक महत्वपूर्ण कहानी है। प्रेमचंद ने इस कहानी में विषय के अनुकूल वातावरण का चित्रण किया है, क्योंकि जब हामिद ईद के मेले में जाता है तो वो केवल हामिद नहीं जाता, उसके दोस्त नहीं जाते, बल्कि हम सब पाठक भी उसके साथ उस ईद के मेले में पहुँच जाते हैं। उसकी दादी की भावुकता हमारे मन की भावुकता बन जाती है। इसके साथ पूस की रात कहानी में भी अगर देखें तो प्रेमचंद जी ने ग्रामीण जीवन के यथार्थ चित्रण इस कहानी के माध्यम से किया है। इस कहानी में ग्रामीण परिवेश सजीव हो उठा है। हल्कू और मुन्नी की गरीबी, सहना की निष्ठुरता, जबरे कुत्ते की स्वामी भक्ति, ऋण भुगतान की समस्या, इनका यथार्थ वर्णन इस कहानी के वातावरण को और भी ज़्यादा जीवंतता प्रदान करता है। इसी प्रकार शतरंज के खिलाड़ी की अगर बात करें तो इस समय में जो धार्मिक, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक परिस्थितियाँ थी, उसका समुचित प्रकाश इस कहानी में डाला गया है। इस कहानी में लेखक ने तत्कालीन राजा, नवाब आदि की विलासिता और उनसे प्रभावित प्रजा के वातावरण को भी प्रस्तुत किया है। तो इस प्रकार अगर हम देखें तो जो देशकाल और वातावरण है वो किसी भी कहानी को सफल बनाने में, उस पात्र के भावों की अभिव्यक्ति में और पाठक को कहानी से जोड़ने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और प्रेमचंद जी की कहानियों में देशकाल और वातावरण कथानक और पात्रों के बिल्कुल अनुकूल है। उसके बाद आता है भाषा शैली। देखिए, भाषा शैली की अगर हम बात करें तो प्रेमचंद की कहानी कला की उत्कृष्टता का बहुत ज़्यादा श्रेय अगर हम किसी को दें तो वो उनकी भाषा को दे सकते हैं, क्योंकि इनकी भाषा कोई काल्पनिक भाषा नहीं है। ये वो भाषा है जो हमारी भाषा है, समाज की भाषा है, लोगों की भाषा है, हल्कू की भाषा है, हामिद की, अमीना की भाषा है। और ये कौन है? हमारे आसपास के ही तो पात्र हैं। और भाषा के क्षेत्र में देखें तो प्रेमचंद सम्राट हैं।
उच्च साहित्यिक हिंदी, बोलचाल की हिंदी, उर्दू हिंदी के संयोग से बनी हुई हिंदुस्तानी सभी प्रकार की भाषाएँ उनकी चेरी यानी दासी नजर आती हैं और वो अपने स्वामी के पीछे जैसे हाथ जोड़े फिरती थी, यानी अपने भावों की अभिव्यक्ति के लिए भाषा के तोड़ मरोड़ में इन्होंने कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। शब्दों का तो उनके पास अटूट खजाना था। भाषा की भांति शैली के भी अनेक रूप हमें देखने को मिलते हैं, जैसे वर्णात्मक है, संकेतात्मक, चित्रात्मक, नाटकीय, हास्य प्रधान, सभी प्रकार से अगर देखें तो सभी कुछ इनकी कहानियों में मिलता है। शिल्प विधान की दृष्टि से प्रेमचंद जी ने ऐतिहासिक, नाटकीय, आत्मचरित्रात्मक, पात्रात्मक, डायरी आदि शैलियों का सुंदर तरीके से अपनी कहानियों में इस्तेमाल किया है। ऐतिहासिक शैली को अवश्य उन्होंने अधिक प्रधानता दी है, यानी इतिहास का चित्रण करने में इस प्रकार की शैली में लिखी गई कहानियों में उन्हें खूब सफलता भी प्राप्त हुई है। तो भाषा शैली के दृष्टिकोण से देखें तो प्रेमचंद की कहानियां सफल कहानियां कही जा सकती है और ये एक नई देन है हिंदी कहानी की विकास यात्रा में। उसके बाद बात करते हैं उद्देश्य की। देखिए, कोई भी साहित्यकार निरुद्देश्य कोई रचना नहीं करता और प्रेमचंद की अगर बात करें तो प्रेमचंद जैसा साहित्यकार तो बिना किसी उद्देश्य के कोई रचना लिख ही नहीं सकता। उनकी तो प्रत्येक पंक्ति एक उद्देश्य से परिपूर्ण नजर आती है। उन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से पाठकों को कोई ना कोई संदेश अवश्य दिया है और उनका ये संदेश मानव के जीवन से जुड़ा हुआ है। प्रेमचंद पूर्व कहानियों का उद्देश्य केवल पाठकों का मनोरंजन और उपदेशात्मकता का निरूपण था। यानी प्रेमचंद से पहले जो कहानियां लिखी जाती थी, एक तो वो लोगों का मनोरंजन करती थी और दूसरा उपदेश देती थी। लेकिन प्रेमचंद ने अपने जीवन के आसपास के वातावरण को देखा, इसीलिए उन्होंने अपनी कहानियों में यथार्थ स्थितियों का चित्रण किया है। वे शोषित और सर्वहारा वर्ग के लोगों की व्यथा यानी दुख कथा के माध्यम से उजागर करना चाहते थे। यही कारण है कि उन्होंने अपनी कहानियों में समाज से जुड़ी हुई विभिन्न समस्याओं को उठाया है। प्रेमचंद जिस समाज के लेखक थे उसके स्वभाव और मिजाज से वो परिचित थे। वो जानते थे कि लोगों के जीवन में क्या दुख है, क्या कष्ट है, कैसी परिस्थितियों का सामना उन्हें करना पड़ रहा है, उनके संस्कार कैसे हैं, उनकी प्रवृत्तियां क्या है, उनके दैनिक जीवन के क्रियाकलाप कैसे हैं, उनको वो बखूबी जानते थे। वे किसानों की दशा से परिचित थे, सामंतों के अहंकार से भी उनको परिचय था, गरीबों के दुख को वो समझते थे और स्त्रियों की पराधीनता से भी वो अवगत थे। स्त्रियां किस प्रकार, भारतीय स्त्रियां कैसे पराधीनता की बेड़ियों में जकड़ी हुई थी, सामाजिक पराधीनता, सामाजिक रूढ़िवादिता की वो शिकार थी, ये वो अच्छे से समझते थे। इसके साथ साथ बच्चों के मनोविज्ञान की भी उन्हें पूरी परख थी और इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखकर उन्होंने अपनी कहानियों को उद्देश्यपूर्ण कहानियां बनाने में सफलता प्राप्त की है। और ये सब तात्विक दृष्टिकोण से देखें तो ये सभी जो तत्व हैं, ये प्रेमचंद की कहानियों में सरोबार हैं, या यूँ कहें कि प्रेमचंद की कहानियाँ इन तत्वों से युक्त कहानियाँ कही जा सकती है। और आधुनिक हिंदी साहित्य में और आधुनिक हिंदी कहानी साहित्य में अगर हम देखें तो प्रेमचंद अपनी विशेष पहचान इन्हीं खूबियों के कारण बना पाए और आज भी हम उन्हें याद करते हैं। उनकी कहानियाँ आज भी हमें वास्तविक प्रतीत होती है, आज भी वो हमारे समाज का चित्रण करती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि प्रेमचंद जी का योगदान इस प्रश्न के माध्यम से आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे कि हिंदी कहानी के विकास में प्रेमचंद का योग क्या योगदान है। तो बहुत बहुत धन्यवाद।